देखिए <clears throat> हम बात करेंगे Numerical Analysis का एक टॉपिक है Solution of लीनियर इक्वेशंस। देखिए Solution of लीनियर इक्वेशन हम क्लास एट से पढ़ते आ रहे हैं, याद है ना? Substitution method, elimination method, cross multiplication method. जब क्रैमर साहब स्टूडेंट रहे होंगे तो उन्होंने इन इक्वेशंस को देखा, ठीक है, पिटे भी होंगे एक दो बार टीचर से जब सॉल्व नहीं कर पाए होंगे। तो इन्होंने कहा अगर बड़े इक्वेशंस हैं तो कैसे सॉल्व करेंगे भाई? जनरली क्या होता है, अगर दो वेरिएबल में एक्स और वाई में कोई इक्वेशन है तो तरीका क्या होता है? विजिबिलिटी ठीक है ना? विजिबिलिटी आवाज़ ठीक आ रही ना? हाँ, तो अगर अगर बड़े इक्वेशंस, अगर छोटे इक्वेशंस हैं दो वेरिएबल के, तो आप क्या करते थे, या तो x की वैल्यू उठा के सेकंड में रखते थे, y में मिलता था, और y की वैल्यू कहीं रखते थे, x मिलता था, याद आया। दूसरा आपका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड था, ठीक है। अब अगर तीन इक्वेशंस होते थे तो क्या करते थे कि भाई आप x y को सॉल्व करिए, दो इक्वेशंस को सॉल्व करिए, z कैंसिल कर दीजिए, सेकंड थर्ड को सॉल्व करिए, z कैंसिल कर दीजिए, तो दो नए इक्वेशंस बनेंगे x और y में, उन्हें सॉल्व करिए। तो जैसे जैसे इक्वेशंस बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे सोल्यूशन टफ होता जाएगा। तो क्रैमर साहब ने इसको देखा, ठीक है, और देख उस सोल्यूशन को देखा होगा जब सॉल्व कर रहा होगा टीचर, ठीक है। मतलब पहले वहां पहुंचते हैं। अगर a one x plus b one y बराबर सी वन और a two x plus b two y is equal to c two है, तो इसको सॉल्व करने का तरीका क्या था? कोई भी मेथड हो, सबसे पहले क्या करते थे आप, कोफिशिएंट इक्वेट करते थे, है ना। जैसे आपको x का करना है तो आप इसमें a to से मल्टीप्लाई करेंगे, इसमें a one से मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये क्या बन जाएगा, बन जाएगा a one a two x plus a two b one y is equal to a two c one, और यहाँ ए वन से किया तो a one a two x plus a one b two y is equal to a one c two, और दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे, टिक टिक टिक, ये कैंसिल हो गया, यहाँ से y कॉमन ले लेंगे, आएगा a two b one minus a one b two is equal to a two c one minus a one c two, तो y की वैल्यू निकलेगी a two c one minus a one c two upon a two b one minus a one b two. समझ में आई बात नहीं आई? आप चाहो तो माइनस कॉमन ले सकते हो दोनों तरफ, ठीक है। क्रैमर साहब ने कहा देखो भैया, जब ये देख रहे होंगे, स्टूडेंट रहे होंगे, फिर थोड़ा बड़े होंगे, इंटर में पहुंचे होंगे, ठीक है, दो चार बार पिटे भी होंगे, उन्होंने कहा ये ज़रा ध्यान से देखो, अगर हम हम ज़रा पहले तो माइनस ऊपर नीचे कॉमन ले लेते हैं, तो ये आ जाएगा a one c two minus a two c one, और नीचे आ जाएगा आपका a one b two minus a one a two b one. ज़रा ये एक चीज़ देखिए, इस y की वैल्यू देखिए, इसको अगर हम ऊपर डिटर्मिनेंट लिख दें a one a two c one c two, तो कोई दिक्कत?
और नीचे वाले को लिख दें determinant A one A one A two B one B two, कोई दिक्कत? इसको खोलेंगे तो A one C two minus C one A two, ये A one B two minus B one A two, यही तो आएगा ना। जरा देखो ध्यान से, आपने क्या किया, किसकी वैल्यू निकाली है, वाई की निकाली है ना। पहले एक्स होगा फिर वाई होगा, क्यों बोलते रहिए बस, हाँ हाँ काम चलेगा। तो उन्होंने कहा देखो ये जो अगर ध्यान से देखें ये एक्स का कोफिशिएंट है, फिर वाई का बीच में गायब है, वाई की जगह कांस्टेंट लिख दिया गया ना, मतलब यहाँ एक्स होना चाहिए फिर वाई होना चाहिए, तो वाई की जगह इन्होंने वाई हटा करके ये इक्वल टू वाला लिख दिया। और नीचे देखिए ये एक्स वाई के कोफिशिएंट है, समझ में आ गया, एक एक्स की वैल्यू वाई की वैल्यू। इसी प्रकार से एक्स हम निकालेंगे तो एक्स ऐसे आएगा, एक्स की जगह आएगा सी वन सी टू और यहाँ आएगा B one B two upon determinant of A one A two और बी वन बी टू आएगा, मतलब आएगा तो इस तरीके से, ठीक है, लेकिन डिटर्मिनेंट के रूप में ऐसे लिखा जाएगा। उन्होंने कहा इसका नाम रख दो डी वन। अच्छा ये डिटर्मिनेंट जो आपकी है ये कोफिशिएंट्स की है ना, A one A two B one B two, तो इन्होंने कहा ये डी वन है, ये डी है और ये डी टू है, ये डी है। तो इस प्रकार से एक्स वाई किलो निकाल सकते हैं, डी वन अपान डी और डी टू अपान डी से एक्स वाई निकल आएगा, ठीक है। तो ये उन्होंने देख करके पहचाना होगा, नहीं हो सकता तरीका दूसरा दिमाग में लगाया हो, अलग की बात है, मैं तो ऐसे समझ रहा है। जब उन्होंने देखा होगा कि भाई इसमें कुछ एक अजीब टाइप की चीज़ दिख रही है तो उन्होंने ये फार्मूला दिया। तो हम बात करने जा रहे हैं solution of two linear equations. पहले टू लीनियर इक्वेशन की हम बात करेंगे। देखो Cramer's Rule में हम बात करेंगे solution of two linear equations with two variable. भाई देखो <clears throat> किसी इक्वेशन में अगर दो वेरिएबल निकालने हैं तो दो इक्वेशंस होनी चाहिए, सही कह रहा हूं मैं। तो हम बात करेंगे Solution of two equations या linear equation, two linear equations, two linear equations with two variables, two variables. <clears throat> जरा समझने की कोशिश करिए। इक्वेशन कुछ ऐसा होगा A one x plus B one y is equal to C one. Constant जो टर्म है वो इक्वल टू में ही होना चाहिए, पहली कंडीशन है, समझ लीजिएगा, मतलब कांस्टेंट इधर नहीं चलेगा, उसको उधर ही लिखेंगे आप, ठीक है। और ये है आपका A two x plus B two y is equal to C two. पहले आप क्या निकालेंगे, पहले इनके एक्स वाई के कोफिशिएंट का एक डिटर्मिनेंट निकालेंगे डी।
क्या निकलेगा? Determinant A one A two B one B two, ठीक है। फिर आपको x के लिए निकालना है, तो x के लिए निकालेंगे डी वन। जरा सावधान, आप x के लिए निकाल रहे हैं ना, तो x वाले जगह छोड़ दीजिए, उसकी जगह कांस्टेंट लिख दीजिएगा, मतलब जिसकी वैल्यू निकालेंगे उस ऑर्डर में वो जगह ब्लैंक कर दो। तो यहाँ आएगा C one C two B one B two. फिर आप निकालो डी टू, डी टू किसके लिए निकाल रहे हैं आप? Y के लिए, y के प्लेस को ब्लैंक कर दो, तो यहाँ आएगा ए वन ए टू, उसकी जगह आएगा सी वन सी टू, ठीक है। तो x निकालने का फार्मूला है, x का निकालने का फार्मूला है डी वन अपान डी और y निकालने का फार्मूला है डी टू अपान डी। तो ये तो पहले फार्मूला बन गया, लेकिन एक कंडीशन यहाँ है कि if d is not equal to zero, यहाँ d क्या होना चाहिए, ये जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए। अब यहाँ कंडीशंस आती हैं कि अगर d जीरो हो गया तो, डी वन जीरो नहीं हुआ तो, डी वन डी टू भी जीरो हो गया तो, तीनों जीरो हो गया तो, तब क्या होगा? तो आपको याद होगा क्लास टेंथ में, अब आप कहेंगे B.SC semester Numerical Analysis graduation BTech, वहाँ क्लास टेंथ की आप बात कर रहे हो। जी हाँ, टेंथ की बात कर रहे हैं। तो वहाँ पर आपने कंसिस्टेंट नॉन कंसिस्टेंट की बात की होगी, कंसिस्टेंट से नॉन कंसिस्टेंट, हाँ डी वन बाई वो कॉमा लगाया था, वो, वो एक्चुअली गड़बड़ हो गया। हम्म। तो अब कंसिस्टेंट होगा नहीं होगा, सोल्यूशन निकलेगा नहीं निकलेगा, इसके बारे में क्या बात करेंगे। तो पहले बहुत कुछ केसेस लिख लेते हैं, some special cases, some special cases, उन्हीं पर एक दो एग्जांपल डिस्कस करेंगे। सम स्पेशल केसेस, ऐसा नहीं कि आपने इक्वेशन उठाया और सॉल्व करना शुरू कर दिया। स्पेशल केसेस, पहला केस <clears throat> देखो, अगर डी जीरो नहीं है, डी जीरो नहीं है, डी बोले तो डिटर्मिनेंट ऑफ कोफिशिएंट्स, देखो डी जीरो नहीं है तो डिनोमिनेटर जीरो नहीं है, अगर डिनोमिनेटर जीरो नहीं है तो एक्स और वाई निकल आएँगी वैल्यू, ठीक है। तो सिस्टम कंसिस्टेंट होगा, सिस्टम कैसा होगा, कंसिस्टेंट होगा। देखो कंसिस्टेंट का मतलब बहुत कंफ्यूजन वाला है। कंसिस्टेंट का मतलब होता है कि भाई एक्स की वैल्यू निकालने में वाई हेल्प करे, ठीक है। एक्स निकल आया तो बोले चलो हम निकल आए भैया, आप चलो तुम भी निकल जाओ, ठीक है। एक होता हम तो निकल आए कि तुम्हारी तंगड़ी तोड़ देंगे, हम तुमको नहीं निकलने देंगे। ये कंसिस्टेंट का मतलब होता है। And independent, independent and have unique solution, have unique solution मतलब इसमें यूनिक सोल्यूशन निकलेगा।
ठीक है, अगर हम यहाँ पर क्लास टेंथ लेवल से आपको बताएँ तो ग्राफ अगर इन, इस इक्वेशन में खींचेंगे तो ये आपको इंटरसेक्टिंग लाइंस दो मिलेंगे, और यहाँ पर जहाँ वो इंटरसेक्ट कर रही होंगी कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में, वहाँ का जो कोऑर्डिनेट होगा एक्स कोऑर्डिनेट वो एक्स की वैल्यू देगा और वाई कोऑर्डिनेट वाई की वैल्यू देगा। बात समझ में आ गई? ठीक है। अच्छा, दूसरा केस, ये D, D one, D two तो समझ में आ गया, इसको हम रब कर दें क्योंकि ये तो निकालना समझ में आ गया। डी कोफिशिएंट्स का होता है और D one D two X Y के लिए निकाले जाते हैं। दूसरा केस ये कह रहे हैं कि अगर डी जीरो हो जाए, अगर डी जीरो हो जाए, डी तो जीरो आ गया, यानी डिनोमिनेटर यहाँ जीरो हो गया, but D one D two zero नहीं है, D one D two are non zero, इधर D one and D two non zero, दोनों नहीं है, एक नहीं है, कोई एक नहीं है, नॉन जीरो, कोई एक नहीं है, सॉरी उल्टा बोल गए, इधर D one D two are non zero, मतलब डी वन डी टू में कोई एक नॉन जीरो नहीं है, तो ये इनकंसिस्टेंट होगा या नो सोल्यूशन। कैसा होगा? Inconsistent, inconsistent and no solution. मतलब अगर हम ग्राफ की बात करें तो आपको लाइन पैरेलल मिलेंगी, क्योंकि हम एक्स वाई में एक क्वेश्चन निकालते हैं तो वो स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करता है, आप जानते हैं, ठीक है। तीसरी बात कि अगर डी भी जीरो है, डी वन भी जीरो है और डी टू भी जीरो है, यानी यहाँ डी वन डी टू में एक नॉन जीरो है, ठीक है, तो अगर जो है ये जीरो है तो ये आपका कंसिस्टेंट होगा और मैनी सोल्यूशन होगा, कंसिस्टेंट होगा and have infinitely many solution, infinitely many solution, many solution. Class tenth की बात करें तो आपको वहां पर जो लाइन मिलती थी वो एक सेम लाइन मिलती थी, यहां पर सेम लाइन होगी, मतलब एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करी होगी। समझ में आ गई बात, नहीं आ गई? दूसरी बात, ये हम non homogeneous इक्वेशन लेके चल रहे हैं, मतलब x का टर्म है प्लस y का टर्म है और ये कांस्टेंट टर्म है, कांस्टेंट तो जीरो डिग्री का होता है, तो यानी ये होमोजीनियस नहीं है क्योंकि ये, ये वन डिग्री का है, ये वन डिग्री का है, जीरो डिग्री का है, ठीक है। तो नॉन होमोजीनियस की हम बात कर रहे हैं, तो Cramer's Rule में दो इक्वेशंस, दो वेरिएबल में क्या कंडीशंस लगेगी समझ में आ गया, और कैसे वैल्यू निकलेगी समझ में आ गया, ठीक है। अब हम जरा एक क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन को पूरा पूरा हम सॉल्व नहीं करेंगे, हम डायरेक्ट वैल्यू, चूंकि हम सोल्यूशन हम सामने रख करके बता रहे हैं इसलिए हम डायरेक्ट वैल्यू रखेंगे, ठीक है, समझाने के लिए केवल, रेस्ट आप एग्जाम्पल लगाएंगे। ये Cramer's Rule चल रहा है, देखो ध्यान से। जैसे मैंने एक एग्जाम्पल लिया, कि सॉल्व करना है two x plus three y is equal to ten, two x plus three y is equal to ten and x plus six y is equal to four. जरा क्लास टेंथ में अगर हम जाएँगे तो वहाँ पर आपको A one upon A two, B one upon B two, C one upon C two निकालते थे, याद आया? अब चूँकि Cramer's Rule लगाना है तो इसमें लिखा होगा solve the equation by Cramer rule, लिख करके आएगा, ध्यान रखिएगा, क्योंकि इस इन इक्वेशंस को सॉल्व करने के लिए बहुत लोग प्रयास किए। क्रैमर साहब ने किया, गॉस साहब ने किया, जॉर्डन साहब ने किया, गॉस जॉर्डन दोनों ने मिलकर के किया, कई मेथड हैं, ध्यान रखिएगा। सबसे पहले आप क्या निकालेंगे, डी निकालेंगे। डी क्या होता है, एक्स वाई के कोफिशिएंट का डिटर्मिनेंट, यानी टू वन थ्री सिक्स। वैल्यू जो इजी है, छह दून बारह माइनस तीन यानी कि नौ तीन बारह, यानी नौ आ गया जो कि जीरो के बराबर नहीं है। तो फट से आपको मालूम हो गया कंसिस्टेंट है, ठीक है, यानी कि कंसिस्टेंट है, यूनिक सोल्यूशन, ये मालूम हो गया, कंसिस्टेंट है एंड यूनिक सोल्यूशन है, यूनिक सोल्यूशन है। पता चला हमने आपको क्वेश्चन दे दिया और उसमें था नो सोल्यूशन और आप एक्स वाई के लिए निकाले पड़े, आपको यहीं पे रुक जाना चाहिए कि डी जीरो है तो आगे कुछ गड़बड़ है, ठीक है। इसके बाद क्या करेंगे, डी वन निकालेंगे। देखो डी वन किसके लिए निकालना है, एक्स के लिए, तो एक्स की जगह को गायब कर दो, वहाँ कांस्टेंट लिख दो टेन फोर और वाई का लिख दो थ्री सिक्स, तो साठ माइनस चार तीन बारह नहीं अड़तालीस आएगा। फिर डी टू निकालो, डी टू वाई के लिए निकालना है तो वाई की जगह खाली कर दो, एक्स का कोफिशिएंट टू वन और वाई की जगह कांस्टेंट टेन फोर, चार दूनी आठ माइनस दस दैट इज माइनस टू, तो डी वन निकल आया और डी टू निकल आया। अब by Cramer rule, by Cramer's rule क्या होता है, एक्स का मान होता है D one upon D, D one बोले तो अड़तालीस बटे नौ और वाई का मान आएगा D two upon D that is अड़तालीस बटे माइनस दो यानी कि माइनस का चौबीस। अब अड़तालीस बटे नौ जो कट जाए तो काट दो, किससे कटेगा ये, तीन से कटेगा, नौ से कटेगा, नहीं कटेगा, तो तीन त्रका नौ और तीन इक्कम तीन, छह घटाला सोलह बटे तीन, तो सोलह बटे तीन आएगा और y का मान माइनस का, कुछ गलत गलत लिख दिया क्या हमने, x का मान, एक मिनट, अरे उल्टा लिख दिया भाई, क्या लिख रहा हूँ भाई, sorry, D two upon D, sorry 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 sorry, D two upon D, D two है आपका माइनस का दो बटे नौ, यानी माइनस का दो बटे नौ, तो एक्स और वाई की वैल्यू निकल आई। समझ में बात आई नहीं आई? हम्म, अब कोई ऐसी कंडीशन बता दे जिसमें जीरो आए और नॉन जीरो आए, मतलब हर प्रकार के क्वेश्चन बता देते हैं जिससे कि आप आसानी से उसको लगा लें। ये हम दो वेरिएबल और दो इक्वेशंस की बात कर रहे हैं, फिर हम तीन वेरिएबल और तीन इक्वेशंस की बात कर रहे हैं। और देखिए अगर आपसे कहा जाए Cramer's Rule से सॉल्व करिए तो ज़रूरी नहीं है कि वो कंसिस्टेंट और नो सोल्यूशन और यूनिक सोल्यूशन दे ही, वो आप जब क्वेश्चन लगाओगे तो अपने आप चेक हो जाएगा। जैसे मैं एक और क्वेश्चन लेता हूँ, क्वेश्चन आएगा solve the equation by Cramer rule, two x minus y is equal to five, two x minus y is equal to five and four x minus two y is equal to seven. सबसे पहले तो आप डी, इसमें लिख-, लिखा है बाई Cramer Rule, पहले तो आप डी निकालो तो क्या आएगा two four minus one minus two, यानी कि माइनस का फोर माइनस माइनस प्लस का फोर इक्वल टू जीरो आ गया। क्या डी जीरो आने से कुछ चेक हुआ? नहीं हुआ, क्योंकि डी जीरो आने से हम इनकंसिस्टेंट या नो सोल्यूशन या यूनिक सोल्यूशन नहीं कह सकते, कुछ यूनिक तो है ही नहीं। खैर आप क्या करेंगे, एक्स के लिए डी वन निकालेंगे। डी वन में क्या करेंगे, एक्स के लिए निकाल रहे हैं तो एक्स का पहला प्लेस है उसको छोड़ दीजिए, उसकी जगह कांस्टेंट आएगा फाइव सेवन और वाई की जगह आएगा माइनस वन माइनस टू, यानी माइनस का सेवन माइनस माइनस प्लस का सेवन, तो डी वन की वैल्यू भी आ गई। ये मैं कुछ गड़बड़ कर रहा हूँ क्या? पाँच दूनी क्या है भाई वाजपेयी जी, कहाँ दिमाग, सॉरी यार पता नहीं कहाँ दिमाग आज है। पाँच दूनी दस, माइनस टेन प्लस का seven minus three is not equal to zero. <clears throat> क्या होता है भाई, अगर डी जीरो है और डी वन जीरो नहीं है तो मतलब here D zero but D one is not zero. तो क्या बताया गया अभी हमने, हमने बताया था अगर डी जीरो है और डी वन डी टू में कोई एक नॉन जीरो है तो क्या होगा, नो सोल्यूशन, यानी कि no solution, inconsistent and no solution, inconsistent and no solution. <clears throat> Graph के हिसाब से दोनों लाइंस पैरेलल होंगी और they will never intersect each other at any point, वो इंटरसेक्ट नहीं करेंगी। तो ये दूसरा कंसेप्ट हो गया, ठीक है। तीन तरीके बताए, तीन एग्जाम्पल दे देंगे आपको जिससे चेक हो जाएगा, ठीक है। अब तीसरा तरीका है कि भाई एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं जिसमें मैनी सोल्यूशन आ जाए और काम खत्म हो जाए। देखिए मैं एक और क्वेश्चन लेता हूं, x plus two y is equal to five, x plus two y is equal to five और three x plus six y is equal to fifteen, three x plus six y is equal to fifteen. You have to solve it by Cramer rule. पहले डी वन निकालते हैं, क्या बोल रहा हूँ, डी निकालते हैं, क्या होगा, वन थ्री टू सिक्स, कितना आएगा, छः माइनस छः जीरो आ गया। डी जीरो आने से ये तो मुझे मालूम हो गया कि यूनिक सोल्यूशन नहीं होगा। अब डी वन निकाल लेते हैं। डी वन एक्स के लिए निकालना है, इसलिए एक्स की जगह को गायब कर दो, उसकी जगह कर दो फाइव फिफ्टीन और इसमें कर दो टू सिक्स, पाँच छः का तीस माइनस पंद्रह दूनी तीस, डी वन भी जीरो आ गया। फिर डी टू निकालते हैं, डी टू वाई के लिए निकालना है, तो पहले एक्स ये कर दो वन थ्री, वाई की जगह गायब कर दो, वहां पर फाइव फिफ्टीन कर दो, तो ये भी जीरो आएगा। अब बताइए डी जीरो है, डी वन जीरो है, डी टू जीरो है, तो क्या होगा, हियर, हियर डी भी जीरो है, डी वन भी जीरो है और डी टू भी जीरो है, तो क्या होगा, ये एक तो होगा कंसिस्टेंट होगा, कंसिस्टेंट होगा, डिपेंडेंट होगा and having infinitely many solution, having infinitely many solution. अब आप कहेंगे लिख तो दिया, लेकिन इसका मतलब क्या होता है, वैल्यू निकाली कैसे जाएगी भाई? इनफाइनाइटली मतलब अगर हम ग्राफ खींचेंगे ना तो क्या होगा, एक लाइन के ऊपर दूसरी लाइन लाई करेगी, ऐसे एक दो एक ही मतलब सेम लाइन है। जरा ध्यान से देखिए, अगर हम पहले इक्वेशन को दो से मल्टी तीन से मल्टीप्लाई कर दें तो क्या दूसरी बन जाएगी? अगर हम किसी एक कोफिशिएंट को इक्वेट करना चाहें तो कोफिशिएंट को इक्वेट करने हम, हम यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई कर दें तो ये three x plus six y और फिफ्टीन सेम लाइन आ जाएगी। अगर दोनों को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो सब कुछ कट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर यानी कि दो लाइनें ना होकर के एक ही लाइन है। अगर दोनों सेम लाइन है और अगर ग्राफ खींचेंगे तो क्या दोनों एक दूसरे के ऊपर लाई नहीं करेंगी? कितने पॉइंट पे लाई करेंगी? इनफाइनाइटली मैनी, मैनी पॉइंट पे लाई करेंगी, ठीक है। तो ये मैनी सोल्यूशन हो जाएगा, ठीक है। अब सॉल्व कैसे किया जाएगा, तो हम क्या करेंगे, ये क्वेश्चन नंबर वन है, ये क्वेश्चन नंबर टू है। हम यहाँ क्या करेंगे, x की वैल्यू कुछ मान लेंगे लैम्डा, हमने x को लैम्डा मान लिया, ठीक है। तो बाई इक्वेशन वन अगर मैं x का मान यहां निकाल दूं तो, तो ये आएगा two y is equal to five minus x, यानी two y is equal to five minus lambda, यानी y की वैल्यू आएगी five minus lambda by two. अब लैम्डा चेंज होता रहेगा x का मान और y की वैल्यू चेंज होती रहेगी, तो इस प्रकार से x और y की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। अब ये वैल्यू सही है हम कैसे माने? अगर फर्स्ट इक्वेशन में x को लैम्डा मान करके y निकालना है तो ये वैल्यू सेकेंड इक्वेशन को सेटिस्फाई करनी चाहिए। हमने सेकेंड में तो रखा नहीं वैल्यू, तो if you put the value of x and y in equation two, तो आप लिखेंगे as these values, these values, या एज ना लिखिए, these values satisfies equation 2, satisfy equation 2, so it is correct, it is as लिख दो, अच्छा, सो इट इज करेक्ट, यानी जो हम वैल्यू, वैल्यू हमने मानी है ये गलत नहीं है। जो एक्स वाई पहले इक्वेशन से निकाली है वो सेकंड इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रही हैं, यानी लैम्डा चेंज होता रहेगा और एक्स का मान बदलता रहेगा, उसके करस्पॉन्डिंग वाई बदलता रहेगा और मैनी वैल्यू आपको मिल जाएँगी। बात समझ में आई कि नहीं आई? तो ये आपने कौन से इक्वेशन सॉल्व किए? Two equations with two variable, ठीक है, और ये <clears throat> non homogeneous हैं। अब हम बात करेंगे फिर थ्री वेरिएबल विद थ्री, अ, कोफिशिएंट्स या थ्री, अ, वेरिएबल्स, थ्री इक्वेशंस।